Hello BSc first year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B.Sc first year Botany के फर्स्ट सेमेस्टर में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है माइक्रोबायोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी। दोस्तों, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Puccinia फंजाई के बारे में। Puccinia फंजाई को हम दो पार्ट्स में कवर करेंगे। सेकंड पार्ट के अंदर हम इसके लाइफ साइकिल को डिस्कस करेंगे। एग्जाम पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे साढ़े सात नंबर में या दस नंबर में आपसे पूछा जा सकता है। जनरली Puccinia फंजाई के बारे में लास्ट सेक्शन में ही आपसे पूछा जाता है। अगर आप सोल्ड या अनसोल्ड पेपर उठाकर देखेंगे तो लास्ट सेक्शन में लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता है describe the life cycle of Puccinia fungi. अब यहाँ पर इसकी लाइफ साइकिल को हमें कैसे मेंशन करना है, एग्जाम पेपर में कितना लिखना है, कितना छोड़ना है, कौन-कौन से पॉइंट हमें एग्जाम पेपर में जो रिटर्न कॉपी है उसके अंदर कितना मेंशन करना है, स्टूडेंट को ये सब क्लियरली नहीं पता होता है। अगर वो अनसोल्ड पेपर उठाकर देखते हैं तो उसमें बहुत सारी थ्योरी मेंशन की गई है, अगर वो नोट्स उठाकर देखें तो वहाँ पर भी बहुत सारी थ्योरी मेंशन की गई है। तो स्टूडेंट को पता नहीं होता है कि अगर साढ़े सात नंबर या दस नंबर में लॉन्ग क्वेश्चन में आता है तो हमको कितनी थ्योरी मेंशन करनी है, कितनी ज़रूरी है और कितनी आप मेंशन कर पाएंगे। क्योंकि स्टूडेंट यहाँ पर Puccinia फंजाई की लाइफ साइकिल काफ़ी लॉन्ग लाइफ साइकिल है और काफ़ी ज़्यादा टाइम आपका खर्च हो जाएगा। तो अपने टाइम को बचाने के लिए आपको सिंपली उस क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना पड़ेगा सेक्शन ई में, जो कि जिसे आप आसानी से कर भी पाएँ और जिसे आप जल्द कवर कर लें। जैसे फॉर एग्जांपल आपसे लास्ट सेक्शन में दो क्वेश्चन पूछे गए। एक तरफ आपसे पूछा गया ऑस्टिलेगो फंजाई की लाइफ साइकिल के बारे में, दूसरी तरफ आपसे पूछा गया Puccinia की लाइफ साइकिल के बारे में। तो इस केस में आप लोग अगर आपको दोनों क्वेश्चन आते हैं तो आप ऑस्टिलेगो फंजाई को अटेम्प्ट करेंगे, लेकिन अगर आपको Puccinia ही आता है, यानी कि आपके पास कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, तो उस केस में आप लोग Puccinia फंजाई को एक्सप्लेन करेंगे। इसलिए मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम इसमें स्पेंड हो जाता है। अगर आप बहुत ही कम लिखेंगे तो भी इसके पांच स्पोर्स है, पांच स्टेजेस है जिन्हें आपको एक्सप्लेन करना होगा, डायग्राम भी बनाना होगा, इतने में काफ़ी ज़्यादा टाइम आपका स्पेंड हो जाएगा डेफिनेटली। तो इसलिए मैं आपको पहले से ही बता रहा हूँ, राइट। इस वीडियो के अंदर चलिए स्टार्ट करते हैं Puccinia के बारे में। दोस्तों, यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। यदि आप न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो नया सिलेबस लॉन्च हुआ है अगर आप उसके अकॉर्डिंग पढ़ना चाहते हैं तो भी आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। हेडिंग डाल लीजिए इंट्रोडक्शन। अभी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर कि आपको कितना मेंशन करना है अगर लॉन्ग क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। फिलहाल इस वीडियो के अंदर मैं सभी पॉइंट्स कवर करूंगा Puccinia से रिलेटेड, क्योंकि एमएससी के स्टूडेंट भी इस वीडियो को देखते हैं। यह रोग अर्थात ब्लैक रस्ट ऑफ वीट विश्व के लगभग सभी उत्पादक देशों में पाया जाता है तथा फंजाई Puccinia Graminis tritici द्वारा उत्पन्न होता है। यह भारतवर्ष में गेहूं का एक प्रमुख रोग है। लगभग प्रति वर्ष एक से दस परसेंट तक गेहूं इस डिजीज के कारण डैमेज हो जाता है। इस रोग का कारण प्रति वर्ष लगभग चालीस से साठ लाख रुपयों की हानि होती है। नॉर्थ इंडिया में यह रोग प्राय मार्च में तथा दक्षिण भारत में यह नवंबर में प्रकट होता है।
अगर हम इस डिजीज़ के सिम्टम्स की बताएं, कैसे पता चलेगा कि ये किसी प्लांट के अंदर डिजीज़ हो चुका है, तो इसके लक्षण क्या है इस रोग के। तो इस फंजाई के इन्फेक्शन से गेहूं के पौधे के जो स्तंभ होते हैं, जो पत्तियां हैं यानी लीफ होते हैं या फ्लावर्स होते हैं, उन पर इलोंगेटेड स्ट्रैक्ट्स आ जाते हैं, एक धब्बे दिखाई देते हैं, ठीक है, इस स्पॉट दिखाई देने लगते हैं। लगभग आक्रमण के 10 दिनों के पश्चात इन्फेक्शन में जो इन्फेक्टेड प्लांट होता है वो गहरे भूरे रंग का या रेड कलर का हो जाता है तथा शीघ्र ही वहाँ पर एक पाउडरी सतह, एक पाउडरी सरफेस उत्पन्न हो जाता है। अब हम देखते हैं इसका सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में। हेडिंग डाल लीजिए classification of Puccinia. Puccinia kingdom Mycota, division Basidiomycotina, class Pteleomycetes के अंतर्गत आता है। Order Uredinales, family Pucciniaceae, genus Puccinia से बिलोंग करता है। पक्सीनिया ग्रेमिनिया यानी ब्लैक रस्ट एक विस्तृत रूप से फैलने वाला गेरुआ यानी रस्ट फंजाई है, जो कि हमारे जो सीरियल प्लांट्स होते हैं जैसे गेहूं, जई, जौ, राई या घासों पर व्यापक रूप से पाया जाता है तथा इसमें सर्वप्रसिद्ध रोग, बहुत ज़्यादा फेमस डिजीज़ है रेड रस्ट तथा ब्लैक रस्ट रोग को फैलाता है। ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं, इसमें इस डायग्राम को समझने से पहले हमें यूरिडोस्पोर्स के बारे में पढ़ना होगा। तो यूरिडोस्पोर को पढ़ने के बाद हम इस डायग्राम के ऊपर डिस्कस करेंगे। अभी आपको कुछ इंट्रोडक्शन में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ, जिनके बारे जिससे कि आपको इस फंजाई के बारे में कुछ और भी डिटेल्स मिले। पक्सीनिया ग्रेमिनिस प्रमुख रूप से इस देश में गेहूं का जो पौधा होता है, वीट का जो प्लांट होता है, उसमें गेरुआ रोग यानी रस्ट डिजीज को फैलाता है। इस रोग का मेन लक्षण यह है कि यह होस्ट प्लांट के विभिन्न जो एरियल पार्ट्स होते हैं उनमें लोहे की जंग के जैसा एक रस्ट यानी एक पाउडरी सरफेस या स्पॉट्स बना देता है। इस रोग का ज्ञान रोमन साम्राज्य से ही है। रोमन लोग मानते थे कि इस रोग का फसलों में होना दैवीय प्रकोप है, यानी उनके जो देवी देवता है वो गुस्से में आकर के इस रोग को फैलाया है। इस कारण वे 25 अप्रैल को इस रोग की वजह से अपने देवता की आराधना हेतु त्यौहार मनाते थे, फेस्टिवल मनाते थे। परंतु अब यह प्रूव हो चुका है कि वीट पर रस्ट रोग एक फंजाई पक्सीनिया ग्रेमिनिस द्वारा फैलता है। पक्सीनिया ग्रेमिनिस एक यूफोम मैक्रोसाइक्लिक फंजाई होता है, अर्थात जीवन चक्र जो इसका बहुत लंबा होता है, जो कि पांच डिफरेंट स्पोर्स के निर्माण के द्वारा कंप्लीट होता है। यह पक्सीनिया एक हेट्रोसियस गेरुई रस्ट है, चूंकि यह अपनी लाइफ साइकिल को दो होस्ट में कंप्लीट करता है। इसका पहला होस्ट होता है गेहूं, यानी गेहूं का पौधा ट्रिटिकम वल्गेरी, और दूसरा जो होता है वो है बारबेरिस वल्गेरिस। दूसरा जो प्लांट होता है वो बारबेरी का प्लांट होता है, जिसका साइंटिफिक नेम है बारबेरिस वल्गेरिस। नॉर्दर्न इंडिया में यह रस्ट डिजीज फसल के पकने पर मार्च या अप्रैल में दिखाई देता है, जबकि सदर्न इंडिया में यह नवंबर में ही दिखलाई देने लगता है और फसल को बहुत अधिक नुकसान पहुंचाता है। पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटिसाई के लाइफ साइकिल को फाइव स्टेजेस में डिवाइड किया जा सकता है, जो कि स्पोर के नेचर पर डिपेंड करता है और पांचों स्टेजेस निम्न प्रकार हैं। पहली स्टेज है इसकी यूरिडोस्पोर, जो कि बाई न्यूक्लिएट स्टेज होती है, यानी कि इसके अंदर दो न्यूक्लियस प्रेजेंट रहते हैं और यह गेहूं के पौधे पर अटैक करता है। नंबर सेकंड पर आती है टिलिटोस्पोर। टिलिटोस्पोर पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटिसाई के लाइफ साइकिल की सेकंड स्टेज होती है, जो कि बाई न्यूक्लिएट होती है।
यूरिडोस्पोर, टिलिटोस्पोर ये दोनों के दोनों बाई न्यूक्लिएट होते हैं। बाई न्यूक्लिएट का मतलब जिसमें दो न्यूक्लियस हो और ये भी गेहूं के पौधे पर अटैक करता है। नंबर थर्ड पर आता है बेसिडियोस्पोर। बेसिडियोस्पोर एक यूनी न्यूक्लिएट स्टेज होती है, यानी इसमें सिंगल न्यूक्लियस पाया जाता है और ये बारबेरी प्लांट पर अटैक करता है। Puccinia Graminis ट्रिटिसाई की जो इसकी लाइफ साइकिल की फोर्थ स्टेज होती है पिकनिडियोस्पोर, ये भी एक यूनी न्यूक्लिएट स्टेज होती है, इसमें भी एक सिंगल न्यूक्लियस पाया जाता है और ये भी बारबेरी प्लांट पर अटैक करती है। इसके बाद नंबर फाइव पर आता है एसिडियोस्पोर। ये इसके लाइफ साइकिल के लास्ट स्टेज होती है एसिडियोस्पोर और ये भी बाई न्यूक्लिएट होती है और ये गेहूं के पौधे पर अटैक करती है। तो आप बिल्कुल कॉमन चीज़ यहाँ पर देख रहे होंगे, जितने भी ऐसे स्पोर हैं जो कि गेहूं के प्लांट पर अटैक कर रहे हैं वो बाई न्यूक्लिएट हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे गेहूं के पौधे पर ये अटैक कर रहा है, ये बाई न्यूक्लिएट है, ये भी बाई न्यूक्लिएट है और ये भी बाई न्यूक्लिएट है। बाकी ये जो दो स्पोर्स आपको दिखाई दे रहे हैं बेसिडियोस्पोर और पिकनिडियोस्पोर, ये यूनिन्यूक्लिएट है। अब मैं आपको एक पॉइंट आपको बता देता हूँ जो कि एग्जाम पेपर के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपको कई तरह की जो क्वेश्चंस होते हैं एमसीक्यूज में पूछा जाए तो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट, आपको इसको सीक्वेंस वाइज याद करना है। Uredospore, teleutospore, basidiospore, pycnidiospore, aecidiospore. इसे किसी भी तरीके से आपको बिल्कुल सीक्वेंस वाइज याद रखना है, ताकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि यूरिडोस्पोर के बाद आप डायरेक्टली बेसिडियोस्पोर बना दें या इसके बाद डायरेक्ट एसिडियोस्पोर सब कुछ मिक्स कर दें, ऐसा नहीं होगा। इसकी लाइफ साइकिल को अगर आपको अच्छे से समझाना है एग्जाम पेपर में या इससे Puccinia के बेसिस पर कई तरह के क्वेश्चंस को अगर आपको अटेम्प्ट करना है या सॉल्व करना है तो आपको इसको सीक्वेंस वाइज याद करना होगा। अब हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं यूरिडोस्पोर के बारे में। यूरिडोस्पोर कैसे होते हैं, जो कि इसकी लाइफ साइकिल की फर्स्ट स्टेजेस होती है, राइट। भारत के मैदानी भागों यानी प्लेन्स में गेहूं जो होते हैं वो अक्टूबर या नवंबर महीने में बोया जाता है, लेकिन रस्ट डिजीज़ का जो आक्रमण है वो फरवरी या मार्च में देखा गया है। यह रोग गेहूं की पत्ती, जो वीट प्लांट की लीफ होती है, स्टेम होती है, उन पर भूरे से रंग की एक गहरी धारियाँ, इलोंगेटेड स्ट्रैक्ट्स या स्पॉट के रूप में दिखाई देती है। ये स्पॉट्स वास्तव रूप में यूरिडोसोराई होती है, जिसमें काफ़ी सारे यूरिडोस्पोर्स भरे होते हैं। यूरिडोसोराई का निर्माण बहुत सारे ब्रांच्ड हाइफी के कुछ भाग, जिसे हम स्फेरोस्पोर कहते हैं, उसी से होता है। होस्ट के स्टेम, लीफ तथा एपिडर्मिस के नीचे ये एकत्रित हो जाते हैं तथा प्रत्येक हाइफी का अग्र पार्ट जो एपिकल पार्ट होता है वो फैल करके गोल आकार हो जाता है तथा यूरिडोस्पोर बनाता है। यूरिडोस्पोर की अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो प्रत्येक यूरिडोस्पोर स्फेरिकल होता है, बाइन्यूक्लिएट होता है, स्फेरिकल यानी गोल आकार और बाइन्यूक्लिएट होता है। और प्रत्येक यूरिडोस्पोर के चारों ओर दो लेयर होती है, दो लेयर वाली वाल होती है, जिसे हम बाह-, जो बाहरी भित्ति है उसे हम एक्सोस्पोर कहते हैं, जो कि मोटी होती है और कांटेदार व कत्थई रंग की, तथा एंडोस्पोर होती है जो कि पतली भित्ति होती है और चिकनी होती है, यानी दो वाल से यूरिडोस्पोर घिरा रहता है। यूरिडोस्पोर की मैच्योरेशन स्टेज यानी जो परिपक्व अवस्था होती है, उस स्टेज में होस्ट की जो बाह्य त्वचा एपिडर्मिस फट जाती है, जिसे यूरिडोस्पोर फ्रीडम हो जाते हैं, पूरी तरह से फ्री हो जाते हैं। और ये यूरिडोस्पोर अन्य स्वस्थ गेहूं पौधे पर जर्म ट्यूब के द्वारा अंकुरित होकर के स्टोमेटा द्वारा प्रवेश करते हैं और फिर इसी रोग को फैलाते हैं। इस प्रकार पौधों में बीमारी फैलने से पूरे खेत में या समस्त पौधों में ये बीमारी फैल जाती है।
इसके बाद आता है टिलिटोस्पोर। यूरिडोस्पोर को डिस्कस करने के बाद अब हम डिस्कस करेंगे टिलिटोस्पोर के बारे में, लेकिन उससे पहले हम लोग डायग्राम देख लेते हैं यूरिडोस्पोर का। तो यूरिडोस्पोर के इस डायग्राम के अंदर हम समझते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे डायग्राम में A B C Puccinia graminis uredospore stage के बारे में बताया गया है, जिसमें अगर आप देखेंगे A an infected wheat plant showing uredosori on leaf and stem. इसकी लीफ, ये जो लीफ है और ये जो स्टेम है, इसमें आपको इसमें यूरिडोसोराई दिखाई दे रहे होंगे। इसी यूरिडोसोराई के अंदर यूरिडोस्पोर्स भरे रहते हैं, राइट। इसके बाद नंबर बी, अगर आप बी पर देखेंगे, ये जो बी डायग्राम दिखाया गया है ये एक लीफ का ट्रांसफर सेक्शन है। अगर आप किसी लीफ का ट्रांसफर सेक्शन काट करके उसे ध्यान से देखेंगे तो उसमें ये जो यूरिडोस्पोर्स है वो इस तरह से आपको दिखाई देंगे, ठीक। एक बार फिर से मैं आपको बताता हूँ, ये जैसे लीफ है, इस लीफ में ये क्या है, ये यूरिडोसोराई है जो स्पॉट के रूप में दिखाई दे रहे हैं। अगर आप इसको जूम करेंगे या इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखेंगे इसको काट करके, तो आपको इस तरह की स्ट्रक्चर दिखाई देगी। ये होस्ट सेल है, ये फंगल हाइपी है और इसी पर ये यूरिडोस्पोर्स बनते हैं। ये क्या है, ये यूरिडोस्पोर्स हैं। अगर आप इसको कलेक्टिवली बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, यूरिडोसोराई। अब इसकी सिंगल स्ट्रक्चर को आप ध्यान से देखेंगे तो ये है इसकी सिंगल स्ट्रक्चर जो कि सी में दिखाया गया है, जिसमें आपको दो न्यूक्लियस दिखाई दे रहे हैं। ये है एंडोस्पोर और ये इसका एक्सोस्पोर, यानी एक्सोस्पोर इसकी बाह्य वाल होती है, ये इसके अंदर साइटोप्लाज्म। तो I hope आपको यूरिडोस्पोर की स्ट्रक्चर अच्छी तरह से समझ में आ गई है। स्टूडेंट कंफ्यूज होता है कि क्या एग्जाम पेपर में ये डायग्राम बनाना है या नहीं बनाना है, तो इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। अगर एग्जाम पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए तो सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले आप लोग इंट्रोडक्शन में इसके बारे में बताएंगे कि Puccinia Graminis एक मैक्रोसाइक्लिक, एक यूफॉर्म मैक्रोसाइक्लिक फंजाई होता है और इसके जीवन चक्र के अंदर आने वाली जो पांचों स्टेज है उसके बारे में आप लोग लिखेंगे और फिर वन बाय वन उन सभी को एक्सप्लेन करेंगे। जैसे यूरिडोस्पोर है, इसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, कहाँ से एक्सप्लेन करेंगे, थोड़ी बहुत आप ऊपर के कुछ जो पॉइंट है उनको मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग यहाँ से यहाँ तक के ये सारा इंपॉर्टेंट है, इसको मेंशन करना ही पड़ेगा आपको यूरिडोस्पोर के अंदर, राइट, यहाँ से यहाँ तक के जो कि मैंने आपको बताया। इसके बाद टिलिटोस्पोर में भी आपको इसकी जो स्ट्रक्चर है, इस डायग्राम, इसका डायग्राम नहीं बनाना है आपको, डायग्राम आप कोई भी नहीं बनाएंगे अभी। उस पहले आप उस नंबर सेकंड स्टेज इसकी जो टिलिटोस्पोर है इसके बारे में आप लोग बताएंगे। इसके बाद आप लोग इसमें बताएंगे बेसिडियोस्पोर के बारे में, जो इसकी बेसिडियोस्पोर स्टेज है, फिर पिक्नीडियोस्पोर स्टेज है उसके बारे में आप लोग बताएंगे। एंड डायग्राम अभी तक आपको किसी भी का भी नहीं बनाना है, डायग्राम सिर्फ एक है जो कि इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आप लोग एसिडियोस्पोर को एक्सप्लेन करेंगे और फाइनली ये आपका एक कवर होगा डायग्राम। ये जो आप देख रहे हैं डायग्राम, ये एक मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम है Puccinia Graminis फंजाई का। तो ये पूरा डायग्राम आपको एग्जाम पेपर में मेंशन करना होगा।
तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं इसको पूरी तरह से कंप्लीटली हम इन बचे हुए स्पोर्ट्स को और इस डायग्राम को अच्छी तरह से कवर करेंगे। मेथड्स ऑफ कंट्रोल अगर एग्जाम पेपर में आपसे स्पेशली पूछा जाए तो भी आप लिखेंगे, अगर सिस्टमेटिक पोजीशन अलग से आपसे पूछा जा रहा है तो भी आप लिखेंगे, वरना आपको मेंशन नहीं करना है, वरना आप काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है, क्योंकि इन्हीं को एक्सप्लेन करने में आपके तीन से चार पेज या पाँच पेज भर जाते हैं, जो कि सफिशियंट है। सो स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।